नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective Center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, यह हमारा JVVNL यानी कि जयपुर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड का जो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है टेक्निकल का, तो उसी का ये हमारा ऑफिशियल पीडीएफ है, जो कि एग्जाम हुआ था 27 अगस्त 2018 को साढ़े आठ बजे से इसका शिफ्ट वाला जो था उसी का ये हमारा पेपर है, मास्टर आंसर की पेपर है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो आइए हम लोग देख लेते हैं पिछले साल किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे। यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन है कि एक डीसी मोटर की चालन का नियमन के रूप में दिया जाता है क्या? तो देखिए यहाँ पर एक डीसी मोटर के चालन का जो नियमन के रूप में दिया जाता है वो रहता है हमारा N N L minus N F L upon N N L. यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर है हमारा अगला क्वेश्चन, यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है यहाँ पर कि 750 आरपीएम की फुल लोड चाल और 10% चाल नियमन वाली डीसी मोटर की नो लोड चाल कितनी होगी? तो ये जो होगी वह होगा आपका 825 आरपीएम। ठीक, अब देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन है तीसरा कि विद्युत केबलों या उपकरणों में आग बुझाने के लिए किस प्रकार के अग्निशामक या फायर एक्सटिंग्विशर का उपयोग किया जाता है? तो देखिए विद्युत केबलों या उपकरणों में आग बुझाने के लिए जो हम लोग अग्निशामक यंत्र का प्रयोग करते हैं वह हमारा रहता है कार्बन डाइऑक्साइड। यहाँ पर थ्री का ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर चौथा क्वेश्चन है कि कंबल, बालू इत्यादि का उपयोग करके ऑक्सीजन की आपूर्ति रोककर आग बुझाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? देखिए कंबल, बालू इत्यादि का उपयोग करके ऑक्सीजन की आपूर्ति रोककर आग बुझाने की जो प्रक्रिया होती है यह स्मूथरिंग कहलाता है। तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, स्मूथरिंग। अब यहाँ पर देखिए पांचवा क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि तांबे के तार की बनी एक कुंडली का प्रतिरोध जीरो डिग्री सेल्सियस पर हंड्रेड ओम है, तीस डिग्री सेल्सियस पर इसके प्रतिरोध की गणना करें यदि अल्फा इक्वल टू जीरो दशमलव जीरो जीरो चार प्रति डिग्री सेल्सियस दिया है। यहाँ पर इसका जो आपका करेक्ट आंसर आया है यहाँ पर एक सौ बारह ओम आया है। ठीक, अब देखिए यहाँ पर छठा क्वेश्चन है कि एक दशमलव पाँच किलोवाट क्षमता के एक हीटर के विद्युत उपभोग की गणना करें जिसे एक माह तक प्रतिदिन आधा घंटा उपयोग किया जाता है। यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा साढ़े बाईस यूनिट होगा, बाईस दशमलव पाँच यूनिट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन यहाँ पर कि एक बारह पोल 500 आरपीएम अल्टरनेटर की आवृत्ति की गणना करें। तो देखिए यहाँ पर जो आपकी आवृत्ति आएगी वह आएगा पचास हर्ट्ज का। अब देखिए यहाँ पर आठवां क्वेश्चन है, कह रहे हैं यहाँ पर चित्र में दर्शाए गए गए अनुसार संयोजित तीन प्रतिरोधों आर वन, are to और आर थ्री का कुल प्रतिरोध कितना होगा। तो देखिए ये सब हमारे समानांतर क्रम में है, तो समानांतर क्रम वाले यहाँ पर जब हम लोग फार्मूला लगाएंगे तो यहाँ पर हमारा पच्चीस ओम करेक्ट आंसर आ जाएगा। Option number sorry option number C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, बीस किलो ओम। तो बीस kilo ohm option number C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
यहाँ पर नौवां क्वेश्चन है कि सेमीकंडक्टर एलिमेंट अपने विशुद्ध रूप में डॉट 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 सेमीकंडक्टर कहलाता है और इसे इसके मादित रूप में एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? इंट्रिंसिक। यहाँ पर नौवें का सी आंसर करेक्ट होगा। देखिए यहाँ पर दसवां क्वेश्चन है कि एक डॉट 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 में धारा प्रवाहित नहीं होगी। तो देखिए जिसमें धारा प्रवाहित नहीं होती है वह खुला परिपथ होता है, तो खुले परिपथ में धारा प्रवाहित नहीं होगी। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि तापीय विद्युतीय स्टेशन में ऊर्जा परिवर्तन किस रूप में होता है? तो देखिए तापीय विद्युतीय स्टेशन में जो ऊर्जा का परिवर्तन होता है वह उष्मीय ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है। अब देखिए यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है यहाँ पर बारह नंबर का कि जब कोई परिपथ इस प्रकार सुरक्षित किया जाता है कि इस प्रकार करने वाले किसी व्यक्ति को नुकसान पहुंचाने वाली कोई विभव ऊर्जा नहीं होती है तो यह क्या कहलाती है? क्या कहलाता है? शून्य ऊर्जा अवस्था। यहाँ पर इसका ई आंसर करेक्ट हो जाएगा, शून्य ऊर्जा अवस्था। तेरह नंबर क्वेश्चन है, एक पाँच किलोवाट पचास साढ़े छः pole slip ring induction motor नौ सौ साठ आरपीएम पर चलती है, इसकी सिंक्रोनस चाल और प्रतिशत स्लिप की गणना करें। तो ये होगा आपका एक हज़ार आरपीएम और चार प्रतिशत। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से किस सामग्री में ऋणात्मक तापमान गुणांक होता है? तो देखिए जिस सामग्री में ऋणात्मक ताप गुणांक होता है वह इलेक्ट्रोलाइट रहता है। तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, इलेक्ट्रोलाइट। अब पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है कि एक फ्यूज तार की धारावाही क्षमता किस पर निर्भर करती है? तो देखिए एक फ्यूज तार की जो धारावाही क्षमता होती है यह अनुप्रस्थ क्षेत्रफल, आयाम, सामग्री, टर्मिनल की आकृति सभी पर निर्भर करेगा। यहाँ पर इसका ई आंसर करेक्ट हो जाएगा। सोलह नंबर का क्वेश्चन है कि निम्न में से किस सामग्री की सबसे कम प्रतिरोधकता अपेक्षित होती है? तांबे का जो प्रतिरोधकता होता है यह सबसे कम होता है। ठीक, यहाँ पर सोलह नंबर क्वेश्चन हो गया। सत्रह नंबर क्वेश्चन है किसके द्वारा निम्न प्रतिरोध की शुद्ध माप की जा सकती है? तो देखिए केल्विन ब्रिज के द्वारा प्रतिरोध की शुद्ध माप की जा सकती है। अट्ठारह नंबर का क्वेश्चन है, विद्युत मशीनों में किसे कम करने के लिए लैमिनेटेड कोर उपयोग किए जाते हैं? तो देखिए विद्युत मशीनों में जिसे कम करने के लिए लैमिनेटेड कोर उपयोग किए जाते हैं वो रहता है हमारा ईडी करंट लॉस। तो ईडी करंट लॉस यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर है हमारा उन्नीस नंबर का क्वेश्चन कि एम्पियर टर्न किसकी इकाई है? तो देखिए जो एम्पियर टर्न इकाई है वह मैग्नेटिव फोर्स की है। तो मैग्नेटिव फोर्स यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। बीस नंबर क्वेश्चन है कि शुद्ध संधारित्र में अपव्यय होने वाली पावर क्या होती है? तो देखिए शुद्ध संधारित्र में अपव्यय होने वाली जो पावर होती है वह शून्य होती है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि जनरेटर में डमी कॉइल्स किस लिए प्रदान किए जाते हैं? तो देखिए जनरेटर में जो डमी कॉइल होते हैं यह प्रदान किए जाते हैं कि रोटर को यांत्रिक रूप से संतुलित करने के लिए। ठीक, अब देखिए यहाँ पर बाईस नंबर का क्वेश्चन है, बिजली के झटके से बचने के लिए सुरक्षा के अंतिम उपाय की व्यवस्था सर्किट के बिजली आपूर्ति पक्ष के बजाय स्वयं उपकरण पर की जा सकती है, इस सुरक्षा को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है ग्राउंड ग्राउंड फॉल्ट डिटेक्शन। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि डीसी मोटर का प्रारंभिक प्रतिरोध आमतौर पर कितना होता है? तो देखिए डीसी मोटर का जो प्रारंभिक प्रतिरोध होता है यह आमतौर पर कम होता है, ठीक। देखिए यहाँ पर चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि डीसी मोटर की गति को नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सी सेमीकंडक्टर डिवाइस प्रयोग की जाती है, जिसके लिए किया जाता है थायरिस्टर का प्रयोग। अब पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि हॉपकिंसन का परीक्षण किस पर किया जाता है? तो देखिए हॉपकिंसन का जो परीक्षण किया जाता है यह पूर्ण भार पर किया जाता है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि इंडक्शन मोटर की तुल्यकालिक गति और वास्तविक गति के बीच के अंतर को क्या कहते हैं? तो इसे हम लोग बोलते हैं स्लिप। तो स्लिप यहाँ पर छब्बीस का भी आंसर करेक्ट हो जाएगा, स्लिप। सत्ताईस नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर कि एक इंडक्शन मोटर की जॉगिंग क्या है? तो देखिए इंडक्शन मोटर की जो जॉगिंग होती है ये रहता है कि प्रक्रिया हेतु थोड़ी सी गति प्राप्त करने के लिए मोटर को एक बार या बार बार सक्रिय करना। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर का ओपन सर्किट परीक्षण क्या देता है? तो देखिए ट्रांसफार्मर का ओपन सर्किट जो परीक्षण देता है वह कोर हानि देता है, ठीक। देखिए यहाँ पर ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि फ्लोरोसेंट लैंप के सर्किट में चोक के रूप में कौन सा कार्य करता है? ये करते हैं कि करंट सीमक उपकरण के रूप में कार्य करता है, ठीक। ड्राई सिलिका जेल का रंग क्या होता है? तो ड्राई सिलिका का जो रंग होता है वह नीला होता है। इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि चित्र में दर्शाया गया क्या है? तो देखिए ये जो आपको चित्र दर्शाया गया है ये हमारा कहलाता है वैरेक्टर। तो वैरेक्टर के यहाँ पर हमारा चित्र था ये। अब देखिए यहाँ पर बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, एक एस सी आर में संचलन किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो देखिए एस सी आर में जो संचलन नियंत्रित किया जाता है यह गेट के द्वारा किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा। तैंतीस नंबर के यहाँ पर क्वेश्चन है कि एक ट्रांजिस्टर में अल्फा और बीटा किस संबंध में संबंधित हैं? तो देखिए ये जो संबंधित है alpha equal to beta upon alpha plus beta होता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि 220 वोल्ट 50 हर्ट्ज एसी वेव फॉर्म का फैक्टर क्या है? तो ये जो फैक्टर होता है यह एक दशमलव एक एक फैक्टर है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन, एक साइन वेव का धनात्मक अधिकतम कब होता है? तो देखिए एक साइन वेव का जो धनात्मक अधिकतम होता है ये होता है नाइन्टी डिग्री पर। अब देखिए यहाँ पर छत्तीस नंबर का क्वेश्चन है कि पावर फैक्टर करेक्शन में प्रयुक्त कैपेसिटर की क्षमता को किस रूप में व्यक्त किया जाता है? तो इसे के वी ए आर में व्यक्त किया जाता है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, एक परिवर्तनीय धारिता वह है जिसकी धारिता क्या होती है? तो देखिए हाथ के रूप से या यांत्रिक बल द्वारा बदली जा सकती है, ठीक। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है कि तीस वोल्ट आपूर्ति के साथ सीरीज में जुड़े एक किलो ओम, दो किलो ओम और सात किलो ओम प्रतिरोध के सर्वत्र वोल्टेज ड्रॉप कितना होगा? तो ये होता है हमारा तीन वोल्ट, छः वोल्ट और इक्कीस वोल्ट होता है। देखिए थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि अर्थ प्रतिरोध मापने के लिए किस सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए एक अर्थ प्रतिरोध मापने के लिए जिस सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है वह रहता है कि विभव में गिरावट का सिद्धांत। देखिए यहाँ पर चालीस नंबर का क्वेश्चन है कि 230 वोल्ट पर कार्यरत 100 वाट के लैंप के प्रतिरोध की गणना करें। तो ये जो आएगा आपका यहाँ पर देखिए आंसर यहाँ पर आपका नहीं दिया है कुछ, यहाँ पर आपका इसे निगलेक्ट कर दिया है।
देखिए यहाँ पर इकतालीस नंबर का क्वेश्चन है कि हाथ से हाथ में प्रवाहित करने वाला करंट क्या कहलाता है? तो देखिए हाथ से हाथ में प्रवाहित होने वाला जो करंट होता है यह हमारा स्पर्श विभव कहलाता है। बयालीस नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत उपकरणों के साथ काम करते समय निम्नलिखित में से कौन सा सीढ़ी सबसे सुरक्षित होता है? तो होता है फाइबर ग्लास। तिरालीस नंबर का क्वेश्चन है कि चालकत्व किसके व्युत्क्रमानुपाती होते हैं? देखिए जो चालकत्व होता है यह व्युत्क्रमानुपाती होता है प्रतिरोध के। तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा प्रतिरोध। देखिए यहाँ पर चौथा क्वेश्चन है कि एक स्टेयर केस पॉइंट के साथ संचालित होता है, तो यह होता है दो टू वे स्विच के साथ, ठीक है। प्रतिरोध की इकाई क्या होती है? तो देखिए प्रतिरोध की इकाई ओम होती है। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, एक डीसी जनरेटर के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो देखिए जो डीसी जनरेटर होता है यह कार्य करता है विद्युत चुंबकीय इंडक्शन के फैराडे के नियम के सिद्धांत पर, ठीक। यहाँ पर है सैंतालीस नंबर का क्वेश्चन कि डीसी जनरेटर में इंटरपोल फील्ड कॉइल किससे जुड़ी होती हैं? तो देखिए एक डीसी जनरेटर में इंटरपोल फील्ड कॉइल जो जुड़ी होती हैं यह आर्मेचर के साथ श्रेणी में जुड़ी होती हैं। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन कि इंसुलेशन प्रतिरोध किसके द्वारा मापा जाता है? तो इंसुलेशन प्रतिरोध मापा जाता है मेगा ओम में। पिच कारक किसके परिणामी ईएमएफ का अनुपात होता है? तो ये होता है हमारा शॉर्ट पिच कॉइल से फुल पिच कॉइल का जो रेशियो होता है यह परिणामी ईएमएफ का अनुपात होता है। एक यूनिवर्सल मोटर मोटर किस पर संचालित होता है? तो देखिए जो यूनिवर्सल मोटर होता है यह हमारा डीसी आपूर्ति और एसी आपूर्ति दोनों पर संचालित होता है। इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, एक वन एम एम व्यास के तार का अनुप्रस्थ प्रतिच्छेद क्षेत्रफल कितना होता है? तो ये होता है जीरो दशमलव सात आठ एम एम स्क्वायर होता है। फिफ्टी टू नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर कि वायुमंडल में आर्द्रता की मापने की इकाई जिस मीटर से हम लोग प्रयोग करते हैं वह हमारा क्या होता है? तो देखिए वायुमंडल की आर्द्रता जो हम लोग मापते हैं हाइग्रोमीटर के द्वारा मापते हैं, ठीक। तिरपन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उपकरण ऊष्मा प्रभाव पर काम करता है? तो देखिए ऊष्मा प्रभाव पर जो काम करता है वो हमारा टोस्टर होता है, ठीक। और देखिए फिफ्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि किस ऑटोमेटिक इलेक्ट्रिक आयरन का तापमान नियंत्रक भाग होता है? ये होता है हमारा थर्मोस्टेट। यहाँ पर चौवन का ई आंसर करेक्ट हो जाएगा थर्मोस्टेट। पचपन नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर कि एमसीबी किससे अधिक की तुलना में भरोसेमंद होती है? तो देखिए जो एमसीबी होता है यह फ्यूज की तुलना में अधिक भरोसेमंद होती है। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, यदि ढाई सौ वोल्ट डीसी मशीन में शंट प्रतिरोध 500 ओम प्राप्त होता है तो शंट फील्ड करंट क्या होगा? तो यह होगा आपका आधा एम्पियर, 0.5 एम्पियर। संतावन नंबर क्वेश्चन है कि सिंक्रोनस मोटर जब पावर कारक उच्चता के लिए प्रयुक्त होता है तब इसे हम लोग क्या कहते हैं? तो इसे हम लोग कहते हैं कि उत्तेजना से अधिक के साथ बिना किसी लोड के संचालित करना चाहिए। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है कि सभी अच्छे कंडक्टरों में उच्च क्या होनी चाहिए? तो देखिए सभी अच्छे कंडक्टरों में उच्च सुचालकता होनी चाहिए।
59 नंबर क्वेश्चन है कि मशीनों से स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी को हटाने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? तो देखिए मशीनों से स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी को हटाने का जो सबसे अच्छा तरीका माना जाता है वो रहता है हमारा फ्रेमवर्क को ग्राउंड करना। साठ नंबर का क्वेश्चन है कि स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी किससे उत्पन्न होती है? तो देखिए स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी जो उत्पन्न होता है यह घर्षण से उत्पन्न होता है। अब देखिए यहाँ पर इकसठ नंबर क्वेश्चन है कि अगर किसी कैपेसिटर के डाइइलेक्ट्रिक को एक सुचालक पदार्थ से बदल दिया जाता है तो क्या होगा? तो ये होता है कि प्लेट में शॉर्ट सर्किट हो जाता है, ठीक। बासठ नंबर क्वेश्चन है, इनमें से क्या इलेक्ट्रिक करंट के तापीय प्रभाव का इस्तेमाल नहीं करता है? तो ये हमारा रहता है वैक्यूम क्लीनर जो होता है यह तापीय प्रभाव का इस्तेमाल नहीं करता है। दोलक क्या है? तो देखिए जो दोलक होता है यह सकारात्मक प्रतिक्रिया वाला एक एम्पलीफायर होता है। अब यहाँ पर देखा जाए तो चौंसठ नंबर क्वेश्चन है कि हाई फ्रीक्वेंसी कैरियर वेव पर ऑडियो फ्रीक्वेंसी सिग्नल को सुपरवाइज इंपोज करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो यह मॉड्यूलेशन कहलाती है। देखिए यहाँ पर 65 नंबर क्वेश्चन है कि ट्रांजिस्टर एक प्रकार का किससे संचालित डिवाइस है? तो देखिए जो ट्रांजिस्टर है ये आपका करंट से संचालित होने वाली डिवाइस होती है। अब यहाँ पर 66 नंबर का क्वेश्चन है कि ट्रांजिस्टर ऑपरेशन के निम्नलिखित क्षेत्र में से एक एम्पलीफायर के रूप में कार्य करता है, तो यह रहता है सक्रिय क्षेत्र के रूप में कार्य करता है। 67 नंबर का क्वेश्चन है कि एक ट्रांजिस्टर में आई के मान की गणना करें। तो देखिए आई के मान की गणना करें जिसके लिए बीटा इक्वल टू पचास है, आई बी इक्वल टू बीस माइक्रो ओम है। तो यहाँ पर आएगा हमारा one point zero two micro milli ampere आएगा। देखिए यहाँ पर इंटरपोल का काम क्या होता है? तो देखिए इंटरपोल का काम होता है कम्यूटेटर में स्पार्किंग कम करना। 69 नंबर क्वेश्चन है कि डीसी मोटर और आर्मेचर द्वारा इस्तेमाल किए गए करंट का मान किस फार्मूले से निकलता है? तो ये जो फार्मूले से निकलता है ये हमारा रहता है कि V minus A B upon R S से। सत्तर नंबर क्वेश्चन है कि एक डीसी मोटर जिसमें सीरीज और शंट दोनों मोट की रफ्तार और भार के के लक्षण है वह क्या है? तो ये होता है हमारा संचयी कंपाउंड मोटर, ठीक। देखिए यहाँ पर है इकहत्तर नंबर का क्वेश्चन कि इंसुलेशन प्रतिरोध की जांच करने के लिए सबसे सटीक तरीके में किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो इंसुलेशन प्रतिरोध की जांच करने के सबसे सटीक सटीक तरीके में मेगा मेगाहोम मीटर का उपयोग किया जाता है, ठीक। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि एक शेडेड पोल मोटर में शेडिंग कॉइल का प्रयोजन क्या है? तो देखिए एक शेडेड पोल मोटर में शेडिंग कॉइल का जो प्रयोजन होता है यह आवर्ती चुंबकीय फील्ड उत्पन्न करना होता है। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि एक इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर में करंट कॉइल और प्रेशर कॉइल को क्रमशः किससे जोड़ा जाता है? तो यह जोड़ा जाता है लोड की सीरीज में और सप्लाई के समानांतर में जोड़ा जाता है। चौहत्तर नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर कि इलेक्ट्रोमैकेनिकल वोल्टेज रेगुलेटर आमतौर पर किसमें इस्तेमाल किया जाता है? ये इस्तेमाल किया जाता है जनरेटर में। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि एक इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर का भार किसमें दिया जाता है? तो यह दिया जाता है वोल्ट एम्पियर में। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि किसी करंट ट्रांसफार्मर के signal turn single turn primary के टर्न का अनुपात दस अनुपात एक है। यदि सेकेंडरी में मापा गया करंट दो एम्पियर है तो प्राइमरी करंट का मान क्या होगा? ये होगा आपका बीस एम्पियर।
अब देखिए यहाँ पर है सतहत्तर नंबर क्वेश्चन, किसी चलायमान आयरन उपकरण में निम्न में से कौन सी त्रुटियाँ होती हैं? तो ये होता है कि हिस्टेरिसिस त्रुटि, तापमान त्रुटि, स्ट्रे चुंबकीय क्षेत्र त्रुटि, आवृत्ति त्रुटि, ये सब होता है। तो यहाँ पर इसका ई आंसर करेक्ट होगा। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि स्थैतिक रूप से प्रेरित ईएमएफ का सिद्धांत किसमें प्रयुक्त होता है? तो देखिए स्थैतिक रूप से प्रेरित ईएमएफ का जो सिद्धांत होता है यह ट्रांसफार्मर में प्रयुक्त होता है। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि एक चुंबकीय दबाव जो किसी विद्युत सॉरी किसी चुंबकीय सर्किट में फ्लक्स को सेट करता है या उसकी ओर झुकाव रखता है वह क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है मैग्रो मैग्नेटोमोटिव फोर्स। ठीक, यहाँ पर इसका ई आंसर करेक्ट हो जाएगा। अस्सी नंबर क्वेश्चन है कि एक ट्रेडमिल का व्यायाम करते हुए किसी व्यक्ति को पता चलता है कि एक घंटे में वह दो दशमलव दो पाँच गुणे दस घात पाँच जूल ऊर्जा खर्च करता है, उसके द्वारा उत्पादित किया गया औसत पावर आउटपुट कितना है? तो ये है हमारा बासठ दशमलव पाँच वाट। इक्यासी नंबर क्वेश्चन है कि सी एच श्रेणी के इंसुलेशन पदार्थ के लिए अधिकतम मान्य तापमान कितना होता है? तो ये होता है एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस। अब है यहाँ पर 82 नंबर का क्वेश्चन कि अर्थिंग के लक्षण क्या हैं? तो अर्थिंग के लक्षण जो हैं ये होता है कि सभी खुले धातु के हिस्सों को अर्थ विभव के लिए सुनिश्चित करने के लिए भी, बी है यहाँ पर कि इंसुलेशन विफलता के कारण उपकरण में अत्यधिक करंट के प्रवाह से सुरक्षा के लिए भी होता है, अस्थिर लोड्स के अंतर्गत सतत वोल्टेज बनाए रखने के लिए भी होते हैं, ऊंची इमारतों को आकाशीय बिजली से सुरक्षा देने के लिए भी किया जाता है। तो यहाँ पर इसका ई आंसर करेक्ट हो जाएगा इनमें से सभी। तिरासी नंबर क्वेश्चन है कि सर्किट में इलेक्ट्रॉनों को प्रवाह किसको उत्पन्न करता है? तो देखिए सर्किट में इलेक्ट्रॉनों का जो प्रवाह उत्पन्न करता है ये रहता है एक विद्युत करंट। चौरासी नंबर क्वेश्चन है कि एक ट्रांसफार्मर जिसमें 500 प्राइमरी टर्न और 200 सेकेंडरी टर्न है, उसके 120 वोल्ट एसी आपूर्ति की गई, सेकेंडरी वोल्टेज और प्रति टर्न वोल्ट की गणना करें। तो ये होगा हमारा 48 वोल्ट और जीरो दशमलव दो चार वोल्ट प्रति टर्न होगा। पचासी नंबर का क्वेश्चन है कि एससीआर में कौन सी ट्रिगरिंग सबसे अधिक भरोसेमंद होती है? तो देखिए एससीआर में जो ट्रिगरिंग सबसे अधिक भरोसेमंद होती है वो रहता है हमारा गेट ट्रिगरिंग। छियासी नंबर क्वेश्चन है कि फुल लोड पर संचालित हो रही सामान्य डीसी मशीनों में सबसे शक्तिशाली विद्युत चुंबकत्व तो कौन सी होती है? ये रहता है हमारा फील्ड वाइंडिंग। तो फील्ड वाइंडिंग यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सतासी नंबर का क्वेश्चन है निम्न में से एक ट्रांसफार्मर का हिस्सा नहीं है। तो देखिए जो ट्रांसफार्मर का हिस्सा नहीं है वो हमारा है कम्यूटेटर। अठासी नंबर क्वेश्चन है किसी थ्री फेज ट्रांसफार्मर में टर्शियरी वाइंडिंग उपलब्ध कराने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो ये जो उद्देश्य रहता है ये रहता है कि वोल्टेज में हार्मोनिक को दूर करना और अस्थिर वोल्टेज असंतुलित करना। अब 89 नंबर का क्वेश्चन है कि निम्न में से किस मशीन की क्षमता सबसे अधिक होगी? तो देखिए विद्युत पावर ट्रांसफार्मर की क्षमता सबसे अधिक होगी। अब यहाँ पर है नब्बे नंबर का क्वेश्चन कि द्वि उत्तेजित मशीन का उदाहरण क्या है? तो देखिए द्वि उत्तेजित मशीन का जो उदाहरण है वह हमारा है सिंक्रोनस मोटर। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है कि फुल लोड स्थिति के अंतर्गत किसी 50 hertz three phase induction motor की गति 725 आरपीएम है, तो मोटर के पोल्स की संख्या कितनी होगी? तो यहाँ पर होगा आठ।
देखिए 92 नंबर क्वेश्चन है, क्या होगा यदि इंडक्शन मोटर को तीन गुना हार्मोनिक दे दिया जाए? तो देखिए ये यदि इंडक्शन मोटर को तीन गुना हार्मोनिक्स दे दिया जाए तो वो शुरू नहीं होगा। तिरानवे नंबर क्वेश्चन की प्रेषण लाइन की अस्थिर सॉरी प्रेषण लाइन की स्थिरता किसके द्वारा बढ़ाई जा सकती है? तो यह बढ़ाया जा सकता है कि शंट संधारित और श्रृंखला संधारित्र दोनों के द्वारा। तो यहाँ पर इसका ई आंसर करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। चौरानवे नंबर क्वेश्चन है कि बिजली और स्विचन के कारण उच्च वोल्टेज सर्ज के विरुद्ध निम्न में से कौन एक रक्षक के रूप में कार्य करता है? तो ये हार्न गैप्स यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। पंचानवे नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस एकल फेज इंडक्शन मोटर में पूर्ण भार पर शक्ति गुणक उच्चतम होता है? तो ये रहता है हमारा कैपेसिटर रन। पंचानवे का ई आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। छियानवे नंबर क्वेश्चन है कि एक बढ़िया परावैद्युत का विसरण कारक किस कोटि का होता है? तो ये होता है जीरो दशमलव जीरो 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 दो कोटि का। संतानवे नंबर क्वेश्चन है कि ये जो चिन्ह है किसका है? तो देखिए ये जो चिन्ह आपको दिख रहा है ये हमारा कहलाता है पीएनपी ट्रांजिस्टर का। अंठानवे नंबर क्वेश्चन है कि प्रदत्त परिपथ में कुल धारा और प्रतिरोध की गणना कीजिए। यहाँ पर देखिए जो प्रतिरोध की गणना करेंगे यहाँ पर जीरो दिया गया, आंसर कोई नहीं दिया है। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है कि शक्ति के अधिकतम हस्तांतरण के लिए आंतरिक प्रतिरोध का सबसे वांछित मान क्या है? तो ये जो सबसे सबसे वांछित मान है ये होगा भार प्रतिरोध के समान होता है। सौ नंबर क्वेश्चन है कि समानांतर संवाहक की प्लेटों के मध्य विद्युत तीव्रता ई प्रयुक्त वोल्टेज वी और प्लेटों के मध्य दूरी डी के बीच क्या संबंध होता है? तो ये होता है E equal to V by D का। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा पूरा टेक्निकल का जितना भी क्वेश्चन था ये हमारा कंप्लीट होता है। इधर हमारे नॉन टेक्निकल का पोर्शन है, आइए इसको भी हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर 101 नंबर का क्वेश्चन है कि नौवां भारत जापान ऊर्जा वार्ता 2018 किस शहर में आयोजित किया गया था? यह किया गया था नई दिल्ली में। किस देश ने हाल ही में K two two three six B नामक एक नए ग्रह की खोज की है? ये था भारत। अब देखिए 103 नंबर क्वेश्चन है, किसने मिशन सत्यनिष्ठा की शुरुआत की थी? तो भारतीय रेलवे ने मिशन सत्यनिष्ठा की शुरुआत की थी। अब है 104 नंबर का क्वेश्चन कि पेंसिलों में निम्नलिखित में से क्या प्रयुक्त होता है? तो देखिए पेंसिल में ग्रेफाइट प्रयुक्त होता है। प्रतिवर्ष पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। एक कंप्यूटर पर प्रयुक्त होने वाले कंप्यूटर प्रोग्रामों का वैसे निम्नलिखित में से कौन सा जो काम करने में मदद करता है? तो होता है हमारा सॉफ्टवेयर। अब देखिए यहाँ पर 107 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा स्टोरेज डिवाइस नहीं है? तो देखिए जो प्रिंटर हमारा स्टोरेज डिवाइस नहीं है। फायरफॉक्स क्या है? तो फायरफॉक्स से हमारा वेब ब्राउजर होता है। अब है यहाँ पर एक सौ नंबर की इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के बीच डेटा प्रेषित करने के लिए किस एक नियमों या प्रतिक्रियाओं का सेट है? तो यह है हमारा प्रोटोकॉल। 110 नंबर क्वेश्चन है, इनमें कौन सा नेटवर्क टोपोलॉजी है? तो देखिए नेटवर्क टोपोलॉजी जो है ये हमारा है बस।
एक सौ ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, किस बैंक ने लाइम ऐप की शुरुआत की है? तो लाइम ऐप की शुरुआत एक्सिस बैंक ने शुरू की थी। आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो मुंबई में स्थित है। आईएफएससी का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका होता है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड होता है आईएफएससी का फुल फॉर्म। एक सौ चौदह नंबर क्वेश्चन की भारत का पहला वित्तीय पुरालेखागार कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो यह स्थापित किया गया कोलकाता में। बैंकिंग अधिनियम उन्नीस सौ उनचास में संशोधन किया गया और इसका नाम बदलकर क्या किया गया है? तो बैंकिंग विनियमन अधिनियम किया गया। उष्णकटिबंधीय फलों पर अखिल भारतीय समन्वित अनुसंधान परियोजना कहाँ पर स्थित है? यह हमारा बेंगलुरु में स्थित है। एक सौ सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्पादन सिल्वर रिवोल्यूशन से संबंधित है? तो यह हमारा अंडा उत्पादन से। देखिए, रोग के वैज्ञानिक अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे जानते हैं विकृति विज्ञान से। प्रति वर्ष वर्ल्ड वैलेंटाइन डे कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है दो फरवरी को। तो वर्ल्ड वेटलैंड डे जो मनाया जाता है, तो वर्ल्ड वेटलैंड डे जो मनाया जाता है यह दो फरवरी को मनाया जाता है, वर्ल्ड वेटलैंड डे। ठीक, अब देखिए 120 नंबर क्वेश्चन है, कृषि में जीएपी का विस्तार क्या है? तो देखिए कृषि में जीएपी का जो विस्तार है ये होता है गुड एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस। 121 नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान विद्युत विनियामक आयोग आरईआरसी के नवनियुक्त अध्यक्ष कौन हैं? तो ये हैं श्रीमत पांडे। अब देखिए 122 नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान हस्तशिल्प के उत्पाद किस नाम से बेचे जाते हैं? ये बेचे जाते हैं राजस्थली नाम से। बरकतुल्ला खान स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो यह स्थित है जोधपुर में। पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच तराइन का पहला युद्ध कब लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था ग्यारह सौ इक्यानवे में। अब देखिए यहाँ पर है कि गागरोन का किला कहाँ पर स्थित है? तो गागरोन का जो किला है ये स्थित है झालावाड़ में। यदि दो संख्याओं के बीच का अंतर, देखिए यहाँ पर आपका मैथ का क्वेश्चन आ जाता है, तो मैथ का क्वेश्चन आप लोग देख लीजिएगा, वीडियो को पास करके हम आंसर आपको बताते चल रहे हैं। यहाँ पर छब एक सौ छब्बीस का ई है, एक सौ सत्ताईस के यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ एक सौ सत्ताईस के यहाँ पर जो आंसर आएगा यहाँ पर आपका तीन सौ पंद्रह आएगा। देखिए यहाँ पर है आपका कि एक सौ अट्ठाईस नंबर का क्वेश्चन, यहाँ पर इसका आंसर डी है। एक सौ उनतीस के यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर इसका डी आंसर है। एक सौ तीस के यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर इसका ए आंसर है। एक सौ इकतीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है तो इसका देखेंगे तो एक सौ पचहत्तर यहाँ पर है। एक सौ बत्तीस वाले का अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो है सबसे छोटी संख्या जिसको जोड़ने पर इतना पूर्ण वर्ग बन जाए ये फिफ्टी सेवन है। एक सौ तैंतीस वाले के यहाँ पर देखा जाए तो अट्ठारह है और एक सौ चौंतीस वाले के यहाँ पर है सी वाला दो सौ तिरानवे और इसके बाद यहाँ पर एक सौ पैंतीस वाला जो है यहाँ पर आपका दो सौ उनतीस है और इसके बाद एक सौ छत्तीस वाला जो है यहाँ पर एक सौ आपका पच्चीस होगा। अब यहाँ पर देखेंगे तो एक सौ सैंतीस वाले में आपका डी आंसर होगा चौबीस सौ, एक सौ अड़तीस वाले में यहाँ पर आपका ई आंसर होगा एक सौ सत्रह, एक सौ उनतालीस वाले में यहाँ पर आपका दस हज़ार तीन सौ अड़सठ, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। एक सौ चालीस में है कि यहाँ पर जो इक्वेशन दी है इसमें धनात्मक मान क्या होगा, तो ये आपका दो होगा। अब यहाँ पर एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, पिता पुत्र की तो पुत्र पुत्र की वर्तमान उम्र बताना है। यहाँ पर आपका यहाँ पर पाँच वर्ष हो गए आंसर। एक सौ बयालीस वाले के यहाँ पर आपका पचास आएगा। देखिए यहाँ पर एक सौ तिरालीस वाले का जो मैथ का क्वेश्चन है यहाँ पर आपका पंद्रह प्रतिशत आएगा। और एक सौ जो चौवालीस वाला है तो एक सौ चौवालीस में यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर छः सौ बारह रुपये आएगा। इसको जो सरल करेंगे एक सौ पैंतालीस में यहाँ पर आपका अड़तीस दशमलव पाँच आंसर आएगा। आप वीडियो को पास करके आप अपना सॉल्व कर लीजिएगा। एक सौ छियालीस नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर कि दूसरा नंबर क्या होगा, तो दूसरा नंबर बारह दशमलव पाँच आठ आएगा। और यहाँ पर जो एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है इसमें आपका नौ सौ आएगा। और यहाँ पर एक सौ अड़तालीस नंबर है यहाँ पर आपका दस पंद्रह आएगा, एक हज़ार पंद्रह। अब एक सौ उनचास है कि यहाँ पर जो आपका सॉल्व करने पर यक्स का मान आएगा वह आपका दो सौ पचासी आएगा और डेढ़ सौ वाले का यहाँ पर आपका चौबीस आएगा। तो दोस्तों यहाँ पर ये हमारा JVVNL का ऑफिशियल पेपर था। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और जितने भी सेट हैं हम उसको आपको प्रोवाइड करा देंगे। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.